जो नर्मदा की भक्ति करता है उसे इसका आशीर्वाद भी मिलता है, इसका उदाहरण भी है। साल 2018 की बात की जाए तो साल 2018 में विधानसभा चुनाव से पहले congress और digvijay singh ने मां नर्मदा की परिक्रमा की थी और उस साल congress को नर्मदा किनारे आने वाली करीब पैंसठ विधानसभा सीटों में से 35 सीटों पर जीत मिली थी। लेकिन इस बार समीकरण अलग है। नर्मदा की भक्ति करने वाले kamalnath, digvijay singh इस बार पार्टी से दूर लग रहे हैं। इसकी तस्वीरें हाल ही में राज्यसभा नामांकन के दौरान देखने को मिली थी। उधर सीएम डॉक्टर mohan yadav ने narmada jayanti पर मां नर्मदा की पूजा अर्चना की और amarkantak को सौगात दी, जिसके गहरे सियासी मायने हैं। लोकसभा चुनाव में congress को नर्मदा से दूरी भारी पड़ सकती है।
भारतीय जनता पार्टी धर्म का इवेंट सिर्फ वोट पाने के लिए करती है, लेकिन हम ये जानते हैं कांग्रेसी कि धर्म हमारी निजी आस्था का विषय है और हमारी आस्था हमारे धर्म में है और हम अपने धर्म को मनाने का उसका ढिंढोरा नहीं पीटते, उसके लिए कोई इवेंट नहीं करते।
देखिए, congress के लिए यदि नर्मदा, माँ नर्मदा की बात करें या मंदिर की बात करें या धर्म की बात करें, यह सब राजनीति का विषय, आस्था का विषय नहीं। वहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए सब आस्था का विषय, इसलिए हम मंदिर भी नियमित रूप से जाते हैं। हमारी माँ नर्मदा में भी आस्था, इसलिए हमने narmada jayanti मनाई।
नर्मदा की पूजा पर congress और bjp के अपने अपने दावे हैं। congress bjp की आस्था को नौटंकी बता रही है, ड्रामा बता रही है, लेकिन जो congress जो खुद अभी गुटों में बटी हुई है, लोकसभा चुनाव में जीत के सपने जरूर देख रही है। जिस तरह से congress चल रही है उससे ऐसा लगता है कि जीत का सपना सिर्फ सपना ही रह सकता है। महाडिबेट के सवाल क्या है, किन सवालों के इर्द गिर्द आज महाडिबेट रहेगी आज की, वो दिखाते हैं आपको बड़ी स्क्रीन पर। पहला सवाल है, नर्मदा की भक्ति से चुनाव में क्या शक्ति मिलेगी, क्या नर्मदा की भक्ति दिलाएगी चुनाव में शक्ति? दूसरा सवाल है, नर्मदा का सहारा 24 में क्या बंधेगा जीत का सेहरा? तीसरा सवाल देख लेते हैं, नदी नहीं सियासत की दशा और दिशा है नर्मदा। तो सियासत की दशा और दिशा बदलने की क्षमता रखती है नर्मदा। नदी जो है वो जीवन दायिनी कही जाती है, लेकिन सियासत में भी, मध्य प्रदेश की सियासत में मां नर्मदा भी जीवन दायिनी ही कही जाती हैं। और आज मध्य प्रदेश की महाडिबेट इन तीन सवालों के इर्द गिर्द रहेगी। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं, उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। bjp प्रवक्ता हैं गुंजन चौकसे, आपको टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रही होंगी। congress मीडिया विभाग के उपाध्यक्ष हैं भूपेंद्र गुप्ता, वो भी आपको नजर आ रहे होंगे। धर्म संघ से हमारे साथ जुड़ रहे हैं पंडित दुर्गा प्रसाद कटारे जी, वो भी आपको दिख रहे हैं। वरिष्ठ पत्रकार हैं चैतन्य भट्ट जी, और साथ ही राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं टीवी स्क्रीन पर। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बात यहां पर गुंजन जी आपकी करेंगे। जिस तरह से narmada jayanti पर अलग-अलग कार्यक्रम में bjp के दिग्गज दिखाई दे रहे हैं, क्या मां नर्मदा की भक्ति करके या उनकी शरण में जाकर ही 24 की नैया पार होने वाली है?
अपर्णा जी, आपको और पैनल में सभी उपस्थित लोगों को और सभी दर्शकों को सर्वप्रथम narmada jayanti की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अपर्णा जी, भारतीय जनता पार्टी के लिए चाहे narmada jayanti की बात करें या प्रभु श्री राम की बात करें, ये सब आस्था का विषय है, राजनीति का विषय नहीं है। congress इसे सिर्फ राजनीति, सत्ता, कुर्सी इससे जोड़कर देखती है, इसलिए इस तरीके के आरोप प्रत्यारोप के घेरे में लेकर आती है। पर भारतीय जनता पार्टी के हर एक कार्यकर्ता के लिए मां नर्मदा मैया हमारी एक वैसी स्रोत है, हमारी आस्था का विषय है और आज से नहीं, बचपन से हमने मां नर्मदा जी की पूजा की है और वही भारतीय जनता पार्टी के संस्कार हैं। 22 जनवरी के तारीख शायद आप और हम कोई भी नहीं भूला है, जिस तरह पूरा देश राम में हुआ था, देश छोड़े पूरी दुनिया राम में हुई थी, हर घर में एक दीपावली का उत्सव बना था। ये congress जैसी पार्टी ने जिसने राम मंदिर के निमंत्रण का बहिष्कार किया, वो क्या समझेगी आस्था के किसी विषय को? जो सनातन को डेंगू मलेरिया कहते हैं, वो क्या समझेंगे आस्था के किसी विषय को? तो congress से ऐसी उम्मीद लगाना भी वाजिब नहीं है।
नहीं नहीं, congress की बात तो मैं congress से करूंगी ना, आप ये बताइए bjp की स्ट्रैटेजी क्या है?
ये सिर्फ आस्था का ढोंग तब करते हैं जब कुर्सी का समय आता है। देखिए बीजे, वही मैंने शुरुआत की, ये हमारी राजनीति का विषय नहीं है, हमारी किसी स्ट्रैटेजी का विषय नहीं है, ये हमारी आस्था का विषय है, हमारे सनातन का विषय है। और भारतीय जनता पार्टी सनातन के लिए हर एक काम करती है, हर एक कदम उठाती है और सनातन को धूमधाम से अपने हर पावन जितने त्योहार हैं उसे मनाती है। उसे घर में जिस तरह मैंने सुना इनके स्पोक्स पर्सन और इनके जो नेता लोग कहते हैं कि हम ढोंग करते हैं, जो कन्या पूजन को ढोंग बताते हैं, digvijay singh जी कन्या पूजन को ढोंग बताते हैं, जो राम को सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट में काल्पनिक बताते हैं, जो नर्मदा जी की पूजा सिर्फ चुनाव के समय करते हैं, जो हनुमान पाठ सिर्फ चुनाव के समय करते हैं, उनके लिए ये राजनीति का विषय है।
अच्छा। अच्छा, ठीक है, चुनाव के समय ही भगवान याद आते हैं congress को।
भारतीय जनता पार्टी के लिए ये आस्था का विषय है।
भूपेंद्र गुप्ता जी, क्या ऐसा है?
भारतीय जनता पार्टी ने जो जो कहा, अभी बहन जी ने जो भी बोला है, उन सारी बातों को सत्य मानकर मैं इनसे बातचीत करना चाहता हूँ। ये धर्म में बहुत विश्वास करती हैं, माँ नर्मदा की पूजा करती हैं, क्या यहाँ इनके जो है धर्म की इतिश्री हो जाती है? माँ नर्मदा को लूट डाला इन्होंने, माँ नर्मदा की पूरी एक्वेटिक लाइफ खत्म कर दी और जो है कि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाने के नाम पर कितना लूटा इन्होंने प्रदेश को, इसकी इनको जानकारी भी नहीं होगी। मैं बता देता हूँ मैडम आपको, पता करिएगा कल अपने जो है नेताओं से पूछिएगा और शिवराज सिंह जी से भी पूछ लीजिएगा। आपने इजराइल की एक कंपनी को जो है सीवेज ट्रीटमेंट 28 जगह बनाने के ठेके दिए मध्य प्रदेश, वो सीवेज प्लांट बन गए क्या?
हम्म।
जरा आप पता करिए, वो कंपनी छोड़कर भाग गई, उसको एडवांस में दस-दस करोड़ रुपया मिले हर जगह। पूछे क्या उसकी रिकवरी हो गई? उसके बाद जो है एक लॉन्ड्री चलाने वाले को कपड़े धोने वाले के साथ आपने ज्वाइंट वेंचर करा दिया सीवेज ट्रीटमेंट बनाने का। ये आपकी जानकारी में नहीं होगा, मैं आपको ये जानकारी दे रहा हूँ। ये तोतों की तरह बोलना और अपनी पार्टी की असलियत जानना दोनों में बड़ा अंतर है। आज ये कह रही थी कि साहब जो है भगवान राम का निमंत्रण ठुकरा दिया, क्या भगवान राम ने निमंत्रण दिया था? और शंकराचार्यों ने भी उस निमंत्रण को ठुकरा दिया, तो क्या शंकराचार्य जी भी जो है धर्मद्रोही हो गए? इसका जरा जवाब दें, ये शंकराचार्य जी से बड़ी हैं। शंकराचार्य जी ने जो सवाल उठाए थे जनता के, अभी मेरी बात सुनिए, पहले सुनिए, बीच में बीच, बीच में बीच में मत
भूपेन जी, मैं आपकी बिल्कुल बातों का जवाब दूँगी। पहले तो आप बताएँ, जो जनता के हित के संबंध की बातें हैं वो जनता के हित की बातें हैं।
गुंजन जी एक मिनट पहले उनके पूरे
बोलिए।
आज जब आस्था का विषय है तो आप पहले आस्था पे जवाब दें।
सवाल सुन लीजिए, फिर आप जवाब दीजिएगा। मैं आऊंगी आपके पास, आपके जवाब के लिए आऊंगी आपके पास।
इनसे थोड़ा निवेदन कर लें कि बीच में ना बोलें, सीखें थोड़ा डिबेट कैसे की जाती है।
सर रोक दिया मैंने उन्हें, आप बोलिए। जी
आपने सवाल किया तो मैं जवाब दे रही थी।
गुंजन जी एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
मैडम जी चुप रहिए, आप मैं जब बोल लूं फिर आप खूब बोलिएगा, जितनी आपकी मर्जी हो, मैं खामोश रहूंगा। आज जो है इनकी सरकार ने आरोप लगाए हैं कि पूरी नर्मदा जी को लूट डाला, रेत को, पूरी एक्वेटिक लाइफ इनने खत्म कर दी है, सतपुड़ा की बायोडायवर्सिटी नष्ट कर दी, उसकी अपराधी इनकी सरकार है।
हम्म।
18 साल में इन्होंने जो लूटा है, ढाई सौ डंपर गुजरते हैं, उन डंपरों करवा पाए आज तक। मारा इन, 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 इन डंपरों ने, उसका जो है प्रमाण सारे सबूत जो है इनकी सरकार के पास दर्ज है, के पास दर्ज है।
ठीक है, ठीक है,
जरा इसकी जानकारी करें कौन सा कारखाना है मध्य प्रदेश में जो इसको लूट रहा है।
बिल्कुल। भूपेंद्र जी आप ही के सवालों को लेकर गुंजन जी संक्षेप में जवाब दीजिए, फिर मैं बाकी मेहमानों को चर्चा में शामिल कर रही हूं।
देखिए, आरोप और प्रत्यारोप के अलावा congress के पास अब कुछ नहीं बचा है, क्योंकि congress के पास इनकी पार्टी का जिसका अस्तित्व नहीं बचा है, उनके पास इस तरीके के सवालों के अलावा कुछ नहीं बचा है।
ये आरोप नहीं है, आप बताइए, आप जानती हैं क्या किस कंपनी को दिया ठेका? जरा बताइए आप, किस कंपनी को ठेका दिया आपकी सरकार ने?
अगर सीबीआई या ईडी इनके खिलाफ एक्शन लेती है तो ये एक संवैधानिक संस्थाओं को आरोप के घेरे में ले लेते हैं, ये आ, इलेक्शन कमीशन को आरोप के घेरे में ले लेते हैं।
28 सीवेज प्लांट बनाने का नाम बता दीजिए। अरे भाई, अभी आपकी सरकार की चोरी की बात करिए, मां नर्मदा के साथ जो धोखा आपकी सरकार ने किया उसकी चर्चा करिए भाई।
अगर ये हारते हैं तो ये ईवीएम पे ठेकरा फोड़ते हैं, इनके यहाँ छापे पड़ते हैं तो ये उनके पे आरोप प्रत्यारोप लेकर आते हैं। इसलिए इनके सवाल पूर्ण रूप से निराधार हैं, क्योंकि ये भारतीय जनता पार्टी है जिसने 20 वर्षों में मध्य प्रदेश में विकास किया है और ये जवाब जनता ने इन्हें दिया है।
ठीक है पंडित दुर्गा प्रसाद कटारे जी धर्म संघ से हमारे साथ एक पैनलिस्ट जुड़े हुए हैं, मैं अब उनका रुख कर रही हूं। पंडित दुर्गा प्रसाद कटारे जी, यहां तो वही बात हो गई कि जब चुनाव नजदीक होते हैं तो बड़े से बड़ा नेता भी आम जनता के दरवाजे पर पहुंच जाता है, चौखट पर माथा रखता है और कहता है कि वोट मेरे पक्ष में दीजिएगा। क्या मां नर्मदा को लेकर भक्ति की बात अलग और वो सिर्फ सियासत की बात हो गई है?
श्री सीताराम। नमामि देवी नर्मदे, नमामि पाद पंकजम, नमामि देवी नर्मदे। ये हमारा राजनीतिक विषय नहीं है, इसमें आस्था और विश्वास का विषय है। अब चुनाव आते हैं, ये लोग bjp वाले congress और congress वाले bjp पर प्रश्न उठाते हैं, मगर मैं ये कहूँगा नर्मदा का इतिहास भगवान शिव की पुत्री है। इस नर्मदा ने, नर्मदा का कंकर भी शंकर है। आस्था बहुत बड़ी है, ये हमारी जीवन दायिनी है। माँ नर्मदा के प्रकट उत्सव पर सबको बहुत बहुत बधाई और आशीर्वाद। और ये कहूँगा कि नर्मदा जीवन धारा नहीं, हमारे भारत के प्राण है गंगा और नदियों में। आप इस पर विचार करें, इस नर्मदा ने हमको क्या नहीं दिया। जगत गुरु स्वरूपानंद जैसे जगत गुरु शंकराचार्य जी दिए, महर्षि महर्षि योगी महर्षि योगी जी से संत दिए, जो भारत में नहीं सारे विश्व में, जिन्होंने सनातन धर्म की ध्वजा लहरा दी।
नहीं, लेकिन हमने क्या दिया मां नर्मदा को? मेरा सवाल उसको लेकर है पंडित जी। नहीं, मां नर्मदा तो जीवन दायिनी है दुर्गा प्रसाद जी, लेकिन जो राजनेता हैं जो उसके नाम पर वोट की अपील कर रहे हैं, भक्ति की बात कर रहे हैं, क्या वो मां को कुछ वापस दे पा रहे नहीं दे पा रहे?
जी ना, अब ये सभी अपनी अपनी राजनीति करते हैं, इस विषय में तो मैं नहीं कहूंगा जी जी भाई, राजनीति का विषय नहीं है ये, आस्था का विषय है।
हम्म।
और राजनीति अगर इस पे कर रहे हैं तो ये उचित नहीं है, ठीक नहीं है। ये राजनीति का विषय नहीं है।
जी ठीक है, राजनीति का विषय नहीं है, आस्था का विषय है।
नर्मदा के कांग्रेसी करे या bjp के करे
लेकिन चैतन्य भट्ट जी, जो अब ये H'फैक्टर देख रहे हैं हम, वोट का H'फैक्टर, और हिंदुत्व की, सनातन की बात की जा रही है।
उस जी उसकी महिमा को हाँ,
2018 में नर्मदा यात्रा तो digvijay singh ने भी की थी, इसका फायदा भी उन्हें मिला। और आज narmada jayanti के मौके पर किस तरह bjp के दिग्गज अलग-अलग जगहों पर दिखे नर्मदा मां मां की पूजा करने के लिए, क्या congress इस पिच पर पीछे दिख रही है?
आप
नहीं देखिए, माँ नर्मदा पुण्य सलीला नर्मदा जिसको कहा जाता
मैं तो इस विषय में, राजनीति विषय में कुछ नहीं कहूंगा।
जी पंडित जी, आपसे
है।
करते तो हैं ये, राम मंदिर पे कर रहे हैं, नर्मदा पे कर रहे हैं, राजनीति नहीं होना चाहिए राजनीति।
सवाल नहीं है मेरा, ठीक है। नहीं नहीं, बिल्कुल राजनीति का सवाल मैं किसी और से ले रही हूं। जी जी ठीक है भट्ट साहब।
जी आपने जो एक बात कही कि जो तमाम राजनीतिक दल हैं वो माँ से बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन माँ को बदले में क्या दे रहे हैं।
जी।
अभी भूपेन जी ने एक बात बहुत सही कही कि माँ नर्मदा को के सीने को जिस तरह से छलनी किया गया है, बहुत लंबे समय तक भारतीय जनता पार्टी का राज रहा है और आज भी है, लेकिन जिस तरह से वहाँ से रेत का उत्खनन होता है इसको आज तक कोई रोक नहीं पाया।
दूसरी बात, नर्मदा के लिए आस्था इसलिए भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती क्योंकि इसको सबसे पवित्र माना जाता है, क्योंकि वो चिरकुमारी है। दूसरी बात यह है कि एकमात्र ऐसी नदी है जो पूर्व से पश्चिम की तरफ बहती है। उसके पीछे वैज्ञानिक कारण ये है कि ढलान चूंकि इस तरफ है इसलिए वो पूर्व से पश्चिम की तरफ बहती है। लेकिन एक पौराणिक मान्यता ये भी है कि नर्मदा के विवाह शोणभद्र से होने वाला था, लेकिन मंडप के दौरान उनको ये पता लगा कि वो उनकी दासी से प्रेम करता है, तो वो उल्टे पैर मंडप छोड़ के चली आई, इसलिए वो उल्टी बहती है। तो माँ नर्मदा के साथ बहुत सी ऐसी पौराणिक कथाएं जुड़ी हुई हैं जो लोगों के प्रति उन, उसके प्रति बहुत बड़ी आस्था रखती हैं। लेकिन दुर्भाग्यजनक तथ्य ये है कि जो मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी बहती है उसमें जिस तरह से गंदे नाले मिल रहे हैं, हमारे जबलपुर में आप देखिए कि तमाम तरह के गंदे नाले नर्मदा में मिल रहे हैं और तमाम सरकारें आई, तमाम महापौर आए, लेकिन आज भी उसमें कोई स्थिति में सुधार नहीं हुआ है। वहाँ आज भी गंदे नाले मिल रहे हैं। अभी पिछले साल नए महापौर आए थे, उन्होंने कहा था कि मैं सबसे पहले दिन माँ नर्मदा के शुद्धिकरण की फाइल पर दस्तखत करूँगा। फाइल पर दस्तखत जरूर हुए, लेकिन अभी तक सीवरेज प्लांट बन नहीं पाए हैं। और ये स्थिति जो है वो बहुत ही ख़राब है। प्रदूषण निवारण मंडल का कहना है कि नर्मदा का पानी जो है वो आचमन के योग्य भी नहीं, पीने की तो बात ही छोड़ दें आप। तो ये जो परिस्थितियां हैं, ये ठीक है कि पॉलिटिकल लोग अपने अपने स्वार्थ के लिए <clears throat> माँ नर्मदा की पूजा करते हैं, तमाम बड़े नेता आते हैं, जब भी चुनाव होता है तो उसकी जो शुरुआत होती है वो माँ नर्मदा <clears throat> माँ नर्मदा की महाआरती के साथ होती है, चाहे वो प्रियंका गांधी हों, चाहे आपके अमित शाह जी हों या दीगर जो भी नेता रहते हैं, जो बड़े नेता आते हैं प्रचार करने, वो माँ नर्मदा की महाआरती में शामिल होते हैं।
हम्म, बिल्कुल,
तो लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से ध्रुवीकरण किया है हिंदुओं का, उससे उसको फायदा मिला है और मिल भी रहा है, क्योंकि देखिए ये बड़ा आस्था वाला देश है, बहुत धार्मिक मान्यताएं हैं यहाँ पर।
इसीलिए कहा भी जाता है ना भट्ट साहब की जो सनातन एक ऐसी पिच है जहां पर bjp भले ही आ, सामने वाले विरोधी को ले आए, लेकिन जीत bjp की इस पिच पर होती है और विरोधी जो उस पिच में ट्रैप हो जाते हैं तो वो उनके लिए घातक साबित होता है। डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा, मां नर्मदा की आरती करना, पूजा पाठ करना या मध्य प्रदेश की सियासत की धुरी जो कहा जाता है नर्मदा नदी को, वो मजबूरी है या जरूरी है पॉलिटिकल पार्टीज के लिए?
मैं ये देखिए प्रेरणा जी, मैं ये मान के चलता हूं ये जरूरी है, क्योंकि हमारी संस्कृति को बचाने के लिए, हमारी नदियों को बचाने के लिए, हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, नदियों को अगर हम धर्म से जोड़ेंगे तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं वो प्रोटेक्ट हो पाएंगी और उनका सीना छलनी इलीगल सैंड माइनिंग से नहीं हो पाएगा। देखिए, ये कोई पहला अवसर नहीं है। हर माघ मास में सप्तमी के दिन शुक्ल पक्ष में ये जो narmada jayanti मनाई जाती, लेकिन ये इलेक्शन से पहले इसका महत्व।
देख रहे हैं कि पूरे पॉलिटिकल फिजा में कहीं ना कहीं धर्म बुरी तरह से घुस चुका है। इससे केवल भारतीय जनता पार्टी के ऊपर ही इसका टैग नहीं लगा है, बल्कि अपोजिशन पार्टीज इंक्लूडिंग congress भी कई बार कई स्टेट में धर्म के पथ पर चल पड़ती हैं। हालांकि उनको उसका फायदा नहीं मिल पाता है। मध्य प्रदेश में kamalnath जी ने बड़ा प्रयास किया कि सॉफ्ट हिंदुत्व की लाइन पर चलने का, लेकिन बात यह होती है कि आज narmada jayanti है, ऐसे में मध्य प्रदेश सरकार ने, चाहे वो congress की रही हो या bjp की रही हो, अभी कुछ समय के लिए आपने ध्यान होगा कि डेढ़ साल के लगभग congress की सरकार भी रही, नर्मदा जी को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या स्टेप लिए?
हम्म।
एक अच्छी चीज थी, देखिए, हालांकि वो कंट्रोवर्शियल हुई कि उसके पांच किलोमीटर के इर्द गिर्द में पेड़ लगाए जाएंगे या पांच किलोमीटर के इर्द गिर्द में कोई भी शराब की दुकान नहीं होगी, वो एक स्टेप लिया, वो चालू भी हुआ। लेकिन जो नर्मदा जी में, जैसा कि अभी जिक्र हुआ है, जो सीवेज वाटर जाता है, उस सीवेज को कंट्रोल करने के लिए कितने सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, हालांकि Madhya Pradesh urban development company के द्वारा जो एडजॉइनिंग सिटीज हैं या अर्बन लोकल बॉडीज हैं, उनमें ये प्रोजेक्ट चल रहे हैं लोकल बॉडी के द्वारा, लेकिन क्या वो सक्सेसफुल हैं?
हम्म।
क्या उनको पूर्णतः कंट्रोल कर पाए?
नहीं, बड़ा सवाल तो यही है ना कि हमारे धर्म में जो नदी, पेड़, पहाड़ की पूजा करना है वो इसीलिए है ताकि हम उनके, उनका ख्याल रख सके, उनका संरक्षण कर सके। यहाँ अगर भूपेंद्र जी, एक सवाल मेरा आपसे ये है, congress का हर नेता ये कहता है कि भाई पूजा पाठ तो हम भी करते हैं, भगवान में, देवी देवताओं में हमारी आस्था भी है, लेकिन फिर क्यों ये नैरेटिव सेट करने में bjp कामयाब है कि अगर bjp नेता पूजा पाठ कर रहा है तो वो धार्मिक आस्था, कांग्रेसी कर रहा है तो वो नौटंकी?
ये bjp जो कर रही है उसको तो पूरा देश ढोंग मानता है, अब तो शंकराचार्य जी ढोंग मानते हैं। आप जरूर उसको कह रही हैं कि वो जो है धार्मिक काम कर रही है, तो धर्म का जो है सौदा कर रहे हैं।
मैं तो सवाल कर रही हूँ भूपेंद्र जी।
तो लीजिए, पूरी बात तो कहने दीजिए, आप एकदम टच ही हो जाती हैं। ये जो है ये तो धंधा ये कर रहे हैं। दूसरी चीज मैं आपसे कहूँ, अभी बहुत सारी बातें उठी, सत्यप्रकाश जी ने बहुत सुंदर बात उठाई है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये यहाँ पर जो है bjp के नेता सहित किसी को नहीं मालूम कि ये जो है narmada jayanti की शुरुआत कैसे हुई। narmada jayanti की शुरुआत एक ज्ञानी मस्ते करके जो है लीडर थे, जिनके ये congress ने शुरू करवाई इसको जो है होशंगाबाद के अंदर, और उसके बाद ये narmada jayanti जो है व्यापक रूप से शासकीय स्तर पर मनाई जाने लगी, इसको करीब चालीस साल हो गए। दूसरी चीज आपको ये बता दूं कि पूरी नर्मदा नदी को लूटने का जो प्रयास हुआ, अभी ये पांच किलोमीटर शराब की दुकान, ये भी ये घोषणा की, आपको ये मैं बता दूं मैं कि शिवराज सिंह जी ने विधानसभा के अंदर संकल्प पारित करवाया और उस संकल्प में इन्होंने कहा कि मैं नर्मदा जी को जीवंत नदी का दर्जा दूंगा।
और जीवंत नदी में उनके अधिकार होंगे। नर्मदा जी का खाता खुलेगा, नर्मदा जी के अंदर से जितनी खेत रेत निकाली जाएगी उसका पैसा नर्मदा जी के खुद के निजी खा, निजी खाते में जमा होगा। और जो है ये हर घाट पर ये एक महिलाओं को नहाने के लिए प्रसाधन गृह बनाएंगे जहां पर वो अपने वस्त्र बदल सकती हैं। और जो है kamalnath सरकार ने जो पैसा इनको दिया था नर्मदा नदी में नाले को रोकने के लिए, वो पैसा भी होशंगाबाद की इनकी नगर पालिका खा गई है। और उसमें जो है नदी में अभी भी आप कहें तो मैं आपको अभी तुरंत वीडियो भी भेज सकता हूँ कि आज भी जो है नाला, गंदा नाला सीधे नदी के अंदर गिर रहा है जहां पर लोग नहाते हैं।
हम्म।
ये इनकी 18 साल का इनका ये रिकॉर्ड है। 18 साल का इनका नर्मदा के प्रति ये जो है झूठा और जो है दगाबाज प्रेम है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। और आपको मैंने एक बड़ा इम्पोर्टेंट इशू दिया है। आपका जो है चैनल तो बहुत महान चैनल है, देश भर इसको देखता है। आप इसको जरा साहस करें कि किस तरह एक इजराइल की कंपनी बुलाई गई नर्मदा जी में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाने के लिए, और उसका हशर क्या हुआ है। एंड में जो है उसको लॉन्ड्री चलाने वाले लोग जो है बना रहे हैं। ये आप जो है ये तमाशे तो जरा इनके उजागर कीजिए, पूरा चेहरा काला है और आईना दिखाते फिरते हैं दूसरों को। ये समस्या जो है इस पर, इस पर विचार करना चाहिए। आज नर्मदा जी के किनारे कोई पेड़ लगा हो तो ये दे, गुंजन दे जी, बहन जी जाके देख के बता दें कि कहाँ पर पेड़ लगाए इनकी सरकार ने। इन्होंने 5 करोड़ पेड़, विश्व record, Guinness books of record का तमाशा ये सारे किए हैं। इसके बाद ही अगर वृक्ष बता दें।
ठीक है, जवाब ले लेते हैं। गुंजन जी जवाब।
और सुनिए, एक और विधानसभा में इनने प्रस्ताव पारित किया है कि ये केवल साल के वृक्ष लगाएंगे।
अपर्णा जी, जिस तरह मैंने कहा कि इनका सिर्फ काम आरोप लगाने का है, पर्यावरण संरक्षण पे भारतीय जनता पार्टी ने पिछले 20 वर्षों से काम कर रही है और हमारे पूर्व मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह चौहान ने, आप और हम सब देख रहे हैं पर्यावरण संरक्षण के लिए पेड़ लगाने का जो
जी बताइए, आपको आपको अपनी पोल नहीं मालूम है, ये सबको मालूम है। अरे आपकी पोलें पूरे देश
ठीक है, आपने सवाल
अभियान है उनका
जानता है भाई,
पूछ लिया ना गुप्ता जी,
आज भी निरंतर है,
आपका कितने झूठ, कितने झूठ बोलोगे,
जवाब सुन लेते हैं आप।
आज भी निरंतर है पेड़ लगाने का काम।
देश पहचान चुका आप लोगों को।
आपको मैं दूसरी जानकारी दे दूं, आप जो इस तरह बार-बार माइनिंग की बात कर रहे थे, तो हमारे भोपाल में एक सेंट्रल नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल नाम की एक बॉडी है जो इन सब चीजों का कॉग्निजेंस लेती है, संरक्षण करती है, देखती है, और उस बॉडी ने तक आज तक इसमें कहीं कोई दिक्कत, ये भारतीय जनता पार्टी ने, उसी का मैं आपको जिक्र बता रही हूँ भूपेन्द्र जी, ये भारतीय जनता
हाँ बताइए, दीजिए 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 जानकारी। जी हाँ, उसका भी अभी किस्सा सुनाता हूँ आप, उसका भी किस्सा सुनाता हूँ। अभी आप, आप जो है गलत उलझ गई, मैं आपको उसी का अभी इलाज बताता हूँ।
भूपेंद्र जी,
पार्टी की सरकार है
आप
आप उन्हें अपनी बात तो कहने दीजिए।
जिसने हमेशा से संरक्षण पे काम किया है और जिस तरह मैंने कहा हमारे लिए वो राजनीतिक मुद्दा नहीं है, हमारे लिए आस्था का मुद्दा है।
मुझे बोलने दीजिएगा इसके बाद।
और इसीलिए जिस तरह आपने भी बताया एक लिविंग एंटिटी अगर नर्मदा नदी को घोषित किया है तो वो भारतीय जनता पार्टी ने किया है।
ठीक है, समय इतना ही था मेरे पास। बहुत धन्यवाद आप सभी का। भूपेंद्र जी, भूपेंद्र जी, जी भूपेंद्र जी बोल दीजिए संक्षेप में, समय खत्म हो चुका है हालांकि।
मैडम मुझे जवाब देने दें देवी जी का। एन, एन, अभी एनजीटी ने इनकी सरकार पर 5 लाख की कास्ट लगाई है, ये इनको मैडम को मालूम नहीं है। अभी एनजीटी का इनने नाम सुना, इन्होंने बता दिया।
ठीक है,
इनके चीफ सेक्रेटरी के ऊपर 5 लाख की कास्ट लगाई है एनवायरनमेंट की जो है हवा निकालने के लिए।
इतना ही समय मेरे पास था। बहुत शुक्रिया आपका इस पैनल में जुड़ने के लिए। और देखिए, मां narmada की जयंती के मौके पर पूजा पाठ तो हर कोई कर रहा है, लेकिन सियासत की जो धुरी कही जाती है नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के अंदर, वो इसे इस बार किसे अपना आशीर्वाद देती है ये देखना रहेगा। फिलहाल खबरों के लिए आप लगातार जुड़े रहिए। महाडिबेट में इतना ही।